बात करते हैं tula rashi की। जो tula rashi के जातक हैं, आज आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। रोजी रोजगार के क्षेत्र से लाभ मिलेगा। आयात निर्यात का योग बन रहा है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के आपके मन में जो शंका समाप्त होगा। घर की स्थिति अच्छी होगी और नए तरह के कार्य करने से लाभ मिलेगा। आपके अंदर जो मौलिकता है उसमें कुछ बड़ा कार्य कर सकते हैं जिसमें आपकी एक नई पहचान बनेगी। सावधानी क्या बरतनी है, पॉजिटिव सोच रखना आपके लिए अच्छा है। उपाय क्या करना है, चींटियों को आटा और चीनी जरूर खिलावें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, शुभ मुहूर्त कब है, शुभ तिथि क्या है, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। राहु काल कब है, इसके बाद बात करेंगे आज के महामंत्र की। महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या फायदा होगा ये भी बताएंगे। बारह राशियों के बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन विदेश जाएगा, किसको राजनीति में जाना है, किसको माता-पिता का सुख मिलेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा, कौन विदेश जाएगा, किसकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन खिलाड़ी बनेगा, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, सारी बात हम आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है तेईस june 2024, दिन है रविवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के चौबीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के बाईस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा धनु राशि में, पुनर्वसु नक्षत्र है, कृष्ण पक्ष है, ब्रह्म योग है। और आज का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बज के पचपन मिनट से लेकर बारह बज के इक्यावन मिनट तक रहेगा। और आज राहु काल है, सायंकाल पाँच बज के सैंतीस मिनट से लेकर सात बज के बाईस मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा न करें। छोटी दूरी की यात्रा तो दही गुड़ खा के कर लें और दूर देश की यात्रा करने से बचें। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आज का महामंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। यह जो महामंत्र है दिवापति सूर्यदेव का है।
अगर आप सूर्यदेव की आराधना करते हैं तो आपको यश प्रतिष्ठा मिलता है, आपका स्वास्थ्य ठीक रहता है, आप यशस्वी होते हैं, आपके अंदर नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ती है, आंख की ज्योति ठीक होती है। यदि सूर्य ग्रह आपका मजबूत है तो आप महान उन्नति कर सकते हैं। इसको कैसे करना है कि लाल चंदन के माला से इस मंत्र का जप करना है और रविवार के दिन कम से कम एक माला, तीन माला केसरिया कलर का वस्त्र धारण करके आप नियमित इस मंत्र का जप करें। आप देखेंगे कि महान प्रगति करेंगे आप। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, शुभ मुहूर्त कब है, शुभ तिथि क्या है, सारी बातें हम आपको बताएंगे। राहु काल कब है। इसके बाद बात करेंगे आज के महामंत्र की। महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या फायदा होगा ये भी बताएंगे। बारह राशियों के बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन विदेश जाएगा, किसको राजनीति में जाना है, किसको माता पिता का सुख मिलेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा, कौन विदेश जाएगा, किसकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन खिलाड़ी बनेगा, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, सारी बात हम आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है तेईस june 2024, दिन है रविवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के चौबीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के बाईस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा धनु राशि में, पुनर्वसु नक्षत्र है, कृष्ण पक्ष है, ब्रह्म योग है और आज का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बज के पचपन मिनट से लेकर बारह बज के इक्यावन मिनट तक रहेगा। और आज राहु काल है, सायंकाल पाँच बज के सैंतीस मिनट से लेकर सात बज के बाईस मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा न करें। छोटी दूरी की यात्रा तो दही गुड़ खा के कर लें और दूर देश की यात्रा करने से बचें। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आज का महामंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। यह जो महामंत्र है दिवापति सूर्यदेव का है। अगर आप सूर्यदेव की आराधना करते हैं तो आपको यश प्रतिष्ठा मिलता है, आपका स्वास्थ्य ठीक रहता है, आप यशस्वी होते हैं, आपके अंदर नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ती है, आंख की ज्योति ठीक होती है। यदि सूर्य ग्रह आपका मजबूत है तो आप महान उन्नति कर सकते हैं। इसको कैसे करना है कि लाल चंदन के माला से इस मंत्र का जप करना है और रविवार के दिन कम से कम एक माला, तीन माला केसरिया कलर का वस्त्र धारण करके आप नियमित इस मंत्र का जप करें। आप देखेंगे कि महान प्रगति करेंगे आप।